So be ready for these two exclusive features in your Xiaomi smartphone So यहाँपे हम बात करेंगे HyperOS 2 के कुछ exclusive changes की जो यहाँपे यहाँपे officially आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं long screen customizations की So यहाँपे HyperOS में आपको long screen customizations की clock styles की अगर हम बात करें So आपको कुछ ऐसा UI देखने के लिए मिलता है और इसी के साथ इसमें आप scroll right करेंगे So आपको यह सारे clock styles देखने के लिए मिल जाते हैं Classic में आपको बहुत ही simple मिलेंगे Room bus में आपको थोड़े से stylus मिल जाएंगे और इसी के साथ magazine में आपको और भी customizations के साथ देखने के लिए मिल जाएंगे लेकिन HyperOS 2 इससे भी better यहाँ पे करने वाला है वो मैं आपको दिखा जिता हूं लेकिन उससे पहले हम अगर आप इसके volume panel की बात करें सो control center volume panel आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा और इसमें जब हम full screen में open करते हैं सो इस तरीके से मिलता है लेकिन HyperOS 2 में इसको भी यहाँ पे totally updated किया जाने वाला है volume panel का first look हमें कुछ इस तरीके से मिलता है जो हमें Xiaomi pads में देखने के लिए मिलता है वही same to same आपको देखने के लिए मिलेगा Xiaomi smartphone में और इसका second look आप check out कर लिजिए आप जब control center से volume panel पे यहां से hold करेंगे तो hold करने पे आपका इस तरीके का layout यहां पे open हो जाएगा जिसमें आपको कुछ options देखने के लिए मिलते हैं कि आप इसमें brightness को यहां पे automatic करना चाते हैं क्योंकि यह वाला brightness का toggle है और आपका ऐसा ही volume का toggle भी open हो जाता है और इसमें आप dark mode को भी open कर सकते हैं और इसमें आप reading mode को भी open कर सकते हैं तो यह वाला भी option में बहुती better देखने के लिए मिल चाता है जो कि आई वह से totally inspired है और इसी के साथ अगला चेंज है आपका lock screen customizations की clock styles में आपको जो clock style है वो आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलने वाली है हाई पर वस्टो की official updates के अंदर शॉमी 15 series में इसको successfully spotted कर लिया गया है इसका layout यहाँ पर आपको कुछ सरीके से देखने के लिए मिलता है जिसमें आपको magazine customizations का hint मिल जाता है क्योंकि आप इसका वापलेपर चेक आउट करेंगे तो आपको यहाँ पर clock आपको पीछे देखने के लिए मिलेगे और वापलेपर की position आपको आगे देखने के लिए मिलेगे तो इसमें आपको depth effect भी देखने के लिए मिलेगा जो शौमी की loxing customizations में केबल magazine में ही available है तो यह केबल premium शौमी स्मार्टपॉन में देखने के लिए मिलेगा जैसे कि शौमी 14 series, Redmi Note 13 Pro series, Redmi Note 14 Pro series, even Redmi K70 series including Redmi K70E, Poco F6, Redmi Turbo 3, Redmi Turbo 4 and many more premium smartphones सो क्या आप यहां पे इन टू शौमी प्रीमियों फीचर्स हाइपर वश्टू के लिए excited हैं कमेंट नोवें सब्सक्राइब नाव तो रोदी मोर इंफोर्मेशन